आपको बता दें कि एक माह पूर्व अलीगढ़ शराब कांड में 100 से ज्यादा लोगों की जहरीली शराब पीने से मौत हो गई थी। इसके बाद से पुलिस लगातार शराब कांड के माफियाओं के ऊपर कार्रवाई कर रही है। शराब अपराधियों के विरुद्ध शासन व डीजीपी मुख्यालय के निर्देश अनुसार कार्रवाई करते हुए अलीगढ़ पुलिस ने गैंगस्टर की कार्रवाई के बाद संपत्ति जब्तीकरण की कार्रवाई शुरू कर शराब माफिया अभियुक्त अनिल चौधरी, उसके भाई सुधीर की चल संपत्ति लगभग छह करोड़ रुपए गैंगस्टर अधिनियम की धारा चौदह एक के अधीन जब्त की है। जनपद अलीगढ़ पुलिस द्वारा शराब माफिया अनिल चौधरी पुत्र करण सिंह निवासी ग्राम धारा की गढ़ी थाना गौंडा अलीगढ़ के विरुद्ध कमर तोड़ कार्रवाई करते हुए अपमिश्रित शराब का कारोबार कर अवैध रूप से अर्जित की गई संपत्ति का चिन्हीकरण कर गैंगस्टर एक्ट की धारा चौदह एक के अंतर्गत कार्रवाई करते हुए अवैध चल संपत्ति कीमत लगभग छह करोड़ रुपए को जब्त किया गया। अभियुक्त अनिल द्वारा उपरोक्त संपत्ति जहरीली शराब के अवैध कारोबार से अनाधिकृत रूप से धन कमाकर अर्जित की गई थी।
शासन व डीजीपी मुख्यालय के आदेश अनुसार शराब माफिया के विरुद्ध कार्रवाइयाँ लगातार जारी हैं। जनपद अलीगढ़ में रिकॉर्ड सत्तावन दिन के अंदर जो 33 अभियोग पंजीकृत किए गए थे, उन सभी में चार्जशीट प्रेषित कर दी गई है और जेल भेजे गए समस्त अभियुक्तों को चार्जशीट कर दिया गया है। गैंगस्टर अधिनियम के तहत जो पाँच मुकदमे विभिन्न थानों में दर्ज कराए गए थे, उनसे संबंधित जो अभियुक्त हैं उनकी संपत्ति को चिन्हित किया गया और अब इसके जब्तीकरण की कार्रवाई प्रारंभ कर दी गई है। पहली कड़ी में जो प्रमुख अभियुक्त था अनिल चौधरी, इसकी पाँच करोड़ तीस लाख की संपत्ति को आज जब्त किया गया है। यह संपत्ति इसके द्वारा लगभग दो दशक में अपराध से अर्जित की गई थी और इसको पुलिस द्वारा चिन्हित किया गया। इस अपराध से अर्जित संपत्ति को आज जो जब्त किया गया है और वहीं जो अन्य अभियुक्त हैं उनकी भी संपत्तियां जो चिन्हित हैं, अब लगातार ये जब्तीकरण का सिलसिला जारी रखा जाएगा और जब तक कि इन समस्त अभियुक्तों से संबंधित इनकी समस्त अपराध से अर्जित जितनी भी संपत्ति है ये पूरी जब्त नहीं हो जाती, तब तक ये अभियान लगातार जारी रहेगा।